नदी में यदि अधिक पानी आ जाए तो उस नदी में बाढ़ आ जाती है। उसकी तूफानी लहरें किनारों को तोड़कर चारों ओर तबाही मचा देती हैं। थोड़ा सा धन, थोड़ी सी सफलता उसे हजम नहीं होती। और धन और सफलता के नशे में चूर वो मर्यादाएँ तोड़कर एक ओछे इंसान की तरह हरकतें करने लगता है।
उत्तम बनने का प्रयत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्ञान प्राप्त हो जाता है। बिना प्रयत्न के ही वो श्रेष्ठ बन जाता है। किंतु जो श्रेष्ठ बनने का प्रयत्न करता है वो श्रेष्ठ बने या ना बने, उत्तम कभी नहीं बन पाता।
लक्ष्मी नारायण जी आपके पास आता हूँ। जिस तरह से उत्तम पुरुष की बात की गई, जिस तरह से धर्म अधर्म का जिक्र ब्रेक पर जाने से पहले जो लोगों की बातों में आया, दो चीजें हमारे सामने हैं। कृष्ण का एक प्रारूप हमारा बड़ा निकल कर सामने आता है कि एक प्रशासक भी वो थे, कहीं ना कहीं प्रजा के लिए उन्होंने अपना ख्याल रखा। उनकी अर्थनीति की बात करना जरूरी है क्योंकि आज का दौर कहीं ना कहीं अर्थशास्त्र पर टिका है। आप किस तरह से मानेंगे अर्थशास्त्री के तौर पर कृष्ण को?
देखिए, जो अर्थशास्त्र वाली बात है, इसमें आज का जो समाज है वो पूर्ण रूप से अर्थ प्रधान है। पहले भी भगवान कृष्ण ने जो अर्थ के बारे में भी बताया था और गीता में उन्होंने ये कहा भी था कि अर्थ प्रधान ज्ञान जो प्रधान युग है वही अर्थ प्रधान युग है। जब तक आपको ज्ञान नहीं होगा तब तक वो व्यक्ति अर्थ प्रधान नहीं बन सकता।
शास्त्री जी, आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
ये आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया। इसी का तो जो आपने भी कहा भी, इसी का तो प्रतीक है गोवर्धन धरण। उनका यही कहना था कि बाहर से इंद्र वर्षा करेगा तब आपका की खेती होगी, फसल उगेगी। उसकी बजाय आप जो आपके यहाँ की जो स्वदेशी उपकरण है उनसे आप अपना आर्थिक संबल चलाएं।
विकास।
तो एक तो
शास्त्री जी, इसमें बड़ा एक और लगता है कि जब जो ब्रज का सारा दूध कंस अपने यहाँ ले जा रहा था, तो किस तरह से स्किल डेवलप करके फूड प्रोसेसिंग की, मिल्क प्रोसेसिंग की शुरुआत की उन्होंने।
हाँ। बहुत महत्व
मक्खन और घी बनाकर जब वो बेचने लगे तो वहाँ की जो अर्थव्यवस्था है ब्रज की वो बड़ी। दूसरा, आज बड़ा डब्ल्यूटीओ का बड़ा चलता है, चर्चा होती है कि डब्ल्यूटीओ के इस संधियों में भारत इतनी तरह से जकड़ गया है कि अपने 30% उपज उसको वर्ल्ड मार्केट में देना पड़ता है।
जी हाँ, बहुत सही कहा। हाँ।
लेकिन कृष्ण वो थे जिन्होंने कंस की इस संधि को नहीं माना और कहा कि नहीं, दूध पर पहला हक ब्रज के लोगों का है। तो आज ये बड़ा सवाल ये उठ जाता है कि आखिर में देश की सरकार इस तरह की बात दुनिया के पटल पर क्यों नहीं रखती कि हमारी उपज का जो अधिकार है वो हमारे देश के लोगों का है, हमारे देश का वासी भूखा मरे और विश्व को हम अनाज दें, वो कैसे संभव है?
बिल्कुल सही, ये बिल्कुल सही। ये आपने जो बात कही वो क्योंकि अधिकांश कृष्ण का चरित्र प्रतीक है, दूध वाला तो एक प्रतीक है, लेकिन हमारे आर्थिक संसाधन बाहर न जाएं, बाहर से हम अपेक्षा करें वो बात अलग है, तो उन्होंने की भी ऐसी, लेकिन आर्थिक संसाधन बाहर न जाए इसका अभियान चलाया, वो आपने बहुत महत्वपूर्ण बात की। इसीलिए कृष्ण के चरित्र में और जो कहा है उनमें प्रतीकात्मकता देखनी चाहिए, डिकोड करना आवश्यक है।
बिल्कुल, बचपन से देखा जाए एक बालक के तौर पर आदर्श बालक थे, किशोर के तौर पर भी वो आदर्श के रूप में स्थापित हुए, जब युवा हुए तो भी उन्होंने आदर्श स्थापित किया।
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल,
आखिर तक जब महाभारत के क्षेत्र में थे वो, वहां तक आदर्श के रूप में उनका व्यक्तित्व सबके सामने आता है, समाज के सामने आता है। तो एक बड़ी बात है। लेकिन दूसरी बड़ी बात है कि उन्होंने अपनी राजधानी शिफ्ट की, द्वारिका लेकर गए वो अपनी राजधानी।
जी हाँ, जी हाँ, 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 हाँ,
प्रजा की रक्षा वाली बात थी, बाहरी आक्रमणों से रक्षा, उसको लेकर आपके क्या विचार है?
हाँ, वो वह वही उसका कारण यही है। उनका ये था कि न्याय सबके साथ हो। अगर उन्होंने चूंकि कंस को मारा तो उ, उसके बाद जहाँ भी कहीं किसी सेना पर हम विजय प्राप्त कर लेते हैं तो उसके बाद उस देश पर अधिकार कर लेते हैं। बांग्लादेश वगैरह का तो ये तो आज की दूसरी घटना है, लेकिन कुल मिला करके इन्होंने जिसका हनन किया उसके बाद स्वयं राज्य कभी नहीं किया, उसे छोड़ दिया। अनेक लोगों के साथ जरासंध, अनेक
पर शास्त्री जी, यहाँ कृष्ण का दोहरा चरित्र नजर आता है। अर्जुन से तो कहते हैं कि युद्ध कर, और खुद युद्ध छोड़ के डर के भाग जाते हैं द्वारका। तो बड़ा ये लगता है कि आखिर में कृष्ण करना क्या चाहते हैं, कहना क्या चाहते हैं, युद्ध लड़ना चाहिए या छोड़ना चाहिए?
नहीं वो तो नहीं, बात तो सही, बहुत बढ़िया, यही तो कमज़ोर पक्ष है उसका, लेकिन वो वो न्याय के लिए है। वो वही तो हुआ कि जैसे इसमें भी यही बात हुई कि ये दुर्योधन बड़े धृतराष्ट्र का जो बड़ा भाई है उसका लड़का है, उसका भी अधिकार है राज्य पर। इधर छोटा भाई पांडु, उसके लड़के युधिष्ठिर वगैरह हैं, उनका भी अधिकार है। अब दोनों में किसका पक्ष लें किसका न लें, चरित्र चूंकि युधिष्ठिर का अच्छा है, पांडवों का अच्छा है, उनके साथ रहे, लेकिन युद्ध नहीं करेंगे, यानी न्याय जहाँ तक हो सके वहाँ प्रेजुडिस कभी नहीं रखेंगे, ये उनका था।
पर जरासंध से डर के क्यों भागे?
नहीं, लेकिन इस
जरासंध से युद्ध क्यों नहीं किया, जबकि जरासंध भी उतना ही अत्याचारी राजा था और उसका भी खात्मा जरूरी था, उसने भी प्रजा को बड़ा तंग कर रखा था।
अत्याचारी था।
ऐसे में जरासंध के वध की जगह वो खुद द्वारिका चले गए। ऐसा
नहीं, उसके बाद वध करवाया, उसका वध करवाया भी, भीम से। उनका उद्देश्य यही था कि मैं स्वयं हत्या नहीं करूंगा।
लक्ष्मी नारायण जी, कूटनीति कहीं ना कहीं आ जाती है आज की राजनीति के परिप्रेक्ष्य में। ये कूटनीति कहाँ तक है? क्योंकि विदेशों से जो संबंध है नजदीक में अगर देखा जाए देश को, वो लगातार परेशान करता है हमारे देश को। आज ये नीति कहाँ, कूटनीति कहाँ रहती?
ये आपका प्रश्न बहुत उत्तम है।
भगवान कृष्ण जो थे वो राजनीतिज्ञ तो थे ही, लेकिन राजनीतिज्ञ ऐसे नहीं थे, बहुत राजनीति में निपुण थे।
कूटनीति।
उधर जो वह युद्ध करने के लिए कह दिया और उधर जो आप कह रहे हैं कि वो द्वारिका गमन कर गए, भागे नहीं थे, द्वारिका गमन गए गए थे, लेकिन नहीं, रणछोड़
रणछोड़ दास कहते हैं उनको।
छोड़ो, वो तो प्रतीक के रूप में कहते थे कहते तो हैं।
दास तो कहा गया है, उनका नाम कह दिया है, लेकिन यह है कि युद्ध करने के लिए उनको दुर्योधन जी को प्रेरित किया, तो युद्ध यदि नहीं होता तो वहाँ उनको समुचित न्याय नहीं मिलता। इसलिए भगवान कृष्ण आज की तारीख में हम जो मान रहे हैं वो राजनीतिक मतलब निपुण राजनीतिज्ञ थे। भगवान कृष्ण की राजनीति से आज के हमारे जो राजनेताएं हैं उनको यह संदेश लेना चाहिए, उनका उनकी राजनीति का अनुकरण करना चाहिए। आज हमारे देश में जो राजनीतिज्ञ हैं वो किस प्रकार की राजनीति कर रहे हैं, इसका कोई ए, समाज को लाभ नहीं है।
लक्ष्मीनारायण जी लक्ष्मीनारायण जी कुछ राजनेता कहते हैं हम कृष्ण नीति का अनुसरण कर रहे हैं, दूसरों को लड़ाते हैं और खुद बच जाते हैं।
जी जी ले, ले,
तो कृष्ण ने भी यही किया, खुद तो बच गए जरासंध से और लड़ा दिया कौरवों और पांडवों को।
नहीं, वो आपकी बात सही है, ले, लेकिन उसमें ये जरूर है कि आज के जो राजनीतिज्ञ हैं वो भगवान कृष्ण की जैसी राजनीति नहीं कर रहे हैं, क्योंकि भगवान कृष्ण ने जो राजनीति की थी वो राजनीति न्यायोचित थी, न्याय दिलाने के लिए की थी।
नहीं, वो तो जानबूझ के ही किया।
और जो
एक बिल्कुल ए, एक प्रसंग आता है शास्त्री जी कि जब दुर्योधन का वध करने के लिए भीम आगे बढ़ रहे होते हैं और दाऊ आ जाते हैं, बलराम आ जाते हैं और वो रोकते हैं कि अनैतिक है ये।
हाँ, ये बात
वहां न्याय, अधर्म और धर्म पर बहस होती है। कहा जाता है, उनको सिखाया जाता है कि आप यहाँ पर धर्म के कारण इसको वध को होने दीजिए, क्योंकि जब युद्ध का समय था तब एक क्षत्रिय का धर्म होता है कि युद्ध के क्षेत्र में आए, लेकिन तब आप मैदान छोड़कर चले गए, अब आपका धर्म नहीं है।
बिल्कुल सही। जी हाँ,
खुद भी उनके साथ ऐसा हुआ। फिर ये धर्म अधर्म की प्रासंगिकता कहाँ है?
बिल्कुल सही। ये भी बहुत दुखती रग है, किंतु कृष्ण का उसमें यही होता है, कई बार परिस्थितियां कुछ इस प्रकार की रहती हैं कि अगर आप केवल जो कानून है केवल उसके आधार पर चलेंगे, जैसे वो जुवेनाइल वाला जो रहा, उसमें चूंकि कानून बना हुआ है और वो चूंकि किशोर अवस्था का है तो कुछ भी करे उसको दंड नहीं दे सकते। तो अगर आपको इस पर, ये भी पूरी तरह कानून था कि आप जांघ से ऊपर वार नहीं करेंगे, लेकिन अगर वार नहीं करेंगे तो दुर्योधन मारेगा इसको, और दुर्योधन का समाप्ति करना आवश्यक था। तो ये दो तीन इस प्रकार की घटना है, ये तो एक घटना है जो आपने भी
यानी कि बड़े उद्देश्य के लिए छोटे छोटे कानूनों को तोड़ना पड़ता है।
ये ये तोड़ा, ये आपने भी बहुत इस प्रकार की बात कही, तो ये उसका प्रतीक है इसका कि कई बार छोटे छोटे कानून
आपने खाप पंचायत का जिक्र किया था, कहीं ना कहीं खाप पंचायत वाली जो आपने बात की, आपने उसको लेकर क्या कहना चाह रहे हैं?
अरे
आज के परिप्रेक्ष्य समाज को देखा जाए, ताना बाना देखा जाए तो
वो भी बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात है साहब, वो उसको लोग आजकल पूरा उस रूप में नहीं लेते हैं। रुक्मिणी का जो विवाह है वो बिल्कुल इसी प्रकार का है। कृष्ण के जितने आठ तो पटरानियाँ हैं, सोलह हजार रानियाँ हैं, उनको तो केवल इसीलिए कि वो बेचारी बड़ी पवित्र थी, उन्होंने किसी ने उनको अपने हरम में डाल दिया, उनको अपना नाम देने के लिए कहा कि ये मेरी पत्नी है, वो तो अलग बात है।
जी बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, पत्नी है, बिल्कुल।
लेकिन उनकी जितनी भी जिन जितने उनके विवाह हुए वो अपनी इच्छा से कुछ नहीं किए, सब कर्तव्य के कारण किए। रुक्मिणी का यही हुआ, रुक्मिणी को उनके विदर्भराज जो है वो रुक्मिणी को और रुक्मिणी का भाई था रुक्मी, वो दोनों शिशुपाल को देना चाह रहे थे जो महान क्रांतिकारी था। ये उनका निर्णय था कि मैं इनको देंगे, माता पिता जिसको चाह रहे हैं उनको देंगे। रुक्मिणी कहती है मैं इसके कभी भी सवाल ही नहीं उठता जाने का। और सबने कहा कि ऐसे आदमी को रुक्मिणी जैसी अच्छी उसको वहाँ विवाह कर रहे हैं, तो ये निर्णय माता पिता का था। तब रुक्मिणी ने एक प्रेम पत्र लिखा कृष्ण को कि ये मैं तो आप, आपने मुझे कभी नहीं देखा, लेकिन मेरा हृदय आपको समर्पित है, आप मुझे बचा लीजिए किसी भी रूप में, अन्यथा मुझे शिशुपाल के गले डाल दिया जाएगा। तब उसके बाद कृष्ण ने कहा कि भाई ये हम लोग आप माता पिता के निर्णय के विरोध में मैं कैसे करूं? तब बलराम ने ये कहा, जहां आप उसमें बलराम वहां मना करते हैं, आपने जो कहा बहुत सुंदर बात, बलराम ने कहा कि नहीं तुम्हें करना है ये, क्योंकि उसके बाद एक उसका पूरा जीवन नष्ट हो जाएगा, तो क्या मतलब है आपका। तब फिर अंत में बलराम ने अपना रथ उनको दिया, युद्धक रथ, इसमें बैठ के जाओ और हरण कर लो। जो ही उन्होंने रुक्मिणी का हरण किया तो खाप पंचायत के लिए उनके सारे के सारे पीछे आ गए। जैसे आजकल अगर गलत विवाह कर लिया तो मार के रहेंगे, तो सबने तय किया कि रुक्मिणी और कृष्ण दोनों को मारेंगे।
बिल्कुल ये बिल्कुल आप हाँ दोनों को मारे
ये करके तो सारे रुक्मी और सारी खाप पंचायत वाले उनके पीछे लगे।
पीछे पीछे लगे।
तो उन्होंने तब कृष्ण ने देखिए न्याय जो किया है, उन्होंने कहा कि ठीक है मेरे पास भी सेना है, तुमसे तो मैं निपट ही सकता हूँ। तो कृष्ण ने उन सबको बुरी तरह हरा दिया और रुक्मी को पकड़ लिया और उन्होंने कहा कि अब ये इसको इसको मार डालना उचित होगा ऐसे आदमी को। तब रुक्मिणी ने कहा कि नहीं छोड़ दो। उन्होंने कहा उसका स्वयं कृष्ण की भी इच्छा थी कि उसे मारेंगे नहीं, ये ये सबक देना पर्याप्त है कि आपकी जो पंचायत या आपका जो निर्णय है माता पिता का, वो हाँ वो अगर मानवीय नहीं है तो उसके बाद तो उसको छोड़ दिया।
वो मानव जीवन से ऊपर नहीं है, किसी के दर्द से ऊपर नहीं है,
ये और किया, रुक्मी को बाद में छोड़ दिया, फिर अपने आप भाग गया वो।
पर शास्त्री जी इसका इसका लाभ क्या हो रहा है कि समाज में जो मनचले हैं, जो कई संबंध रखने वाले हैं, वो अपने आप को कृष्ण कहने लगे हैं।
<laughs> ये ये भी बात बहुत बढ़िया बात है,
ये विकृति के तौर पर नहीं है कहीं।
विकृति के तौर पर है। और ये बात उसी समय, ये बहुत अच्छी बात ये है कि भागवत में भी, हमारे धर्म में, भागवत में ये बताया गया है कि धर्म को जो ही धर्म लाभकारी साधन हो, सिद्ध हो जाएगा, तो उसमें कई मनचले पैदा पैदा हो जाएंगे, कई नकली साधु बाबा भगवान आ जाएंगे।
अधर्म में वो व्याप्त हो जाएगा। जी जी हाँ जी हाँ बिल्कुल।
इसीलिए आपको ध्यान होगा मिथ्या वासुदेव, एक ये कि इस प्रकार का मतलब मिथ्या वासुदेव नहीं मतलब नकली ढोंगी साधु पैदा होंगे।
वासुदेव नकली ढोंगी।
तो ये कि धर्म में उसके धर्म के जो उसके अगेंस्ट जो नकली या ढोंगी उसके स्वरूप होंगे, उसके अगेंस्ट वार्न किया है।
जी।
तब इसलिए मिथ्या वासुदेव उस समय एक पूरा ये एक प्रतीक है।
लक्ष्मण जी, एक और बड़ा सवाल उठता है कि कृष्ण को माखन चोर कहा जाता है, पर पता नहीं लगता कि आखिर में उनको ये माखन चोर क्यों कहा जाता है, क्योंकि चोर आज के समाज में बहुत बुरी बात होती है और कृष्ण को जब माखन चोर कहा जाता है तो चोर बड़े अपना सीना फुला के घूमते हैं, हम ही कहाँ चोर, कृष्ण भी माखन चोर थे।
जी आपका प्रश्न बहुत अच्छा है और ये जो है माखन चोर जो कहा गया है वो भगवान कृष्ण को ये ब्रजभाषा का एक स्नेह का जो नाम है माखन चोर, और उसको माखन चोर नाम को लेकर के चोर अपने आप की सीना फुला लेते हैं कि जब भगवान कृष्ण ने चोरी की थी तो हम भी चोरी कर रहे हैं, हैं?
जी। चलिए, ये एक स्नेह का नाम है, लेकिन स्नेह को लेकर कृष्ण क्या कहते हैं, रोहित का इंतजार मेरे ख्याल से अब दर्शक भी कर रहे होंगे।
जय
रोहित जी, आपसे जानना चाहेंगे।
स्नेह के ऊपर तो एक मुक्तक पेश है, एक छंद है ब्रजभाषा का। वह और की आशा करे ना करे, जिसे आश्रय श्री हरि नाम का है, उसे स्वर्ग से मित्र प्रयोजन क्या, नितवासी जो गोकुल धाम का है।
ठीक है, बहुत
बस सार्थक जन्म उसी का यहाँ, हरे कृष्ण जो चाकर श्याम का है। बिना कृष्ण के दर्शन के जग में ये जीवन ही किस काम का है।
काम का है, वाह।
वाह।
चलिए, ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद लौटेंगे, चर्चा जारी रहेगी, बने रहिए।
ठीक है।
जैसे कि श्री कृष्ण ने जहाँ भी अन्याय हुआ था वहाँ पे उन्होंने अपने मामा का वध कर दिया था। तो हमें ये कहीं भी अपने जैसे कहीं हमें लगता है कि रिश्तेदार है या फिर कहीं भी कोई गलत गतिविधियाँ हैं, तो हमें उसमें रिश्तेदारी से, समाज से सबसे ऊपर उठ के हमें राष्ट्रवादी सोच को आगे लेते हुए चलना चाहिए।
इस दौर के अंदर श्री कृष्ण की ज़रूरत है, क्योंकि भ्रष्टाचार को छोड़ के, भ्रष्टाचार तो अलग मुद्दा है, हर नेता की ये रहता है कि भ्रष्टाचार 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 अलग मुद्दा है। जिस हिसाब से आज के टाइम में ये रेप केस चल रहा है, बलात्कार चल रहा है, इसलिए कृष्ण की ज़रूरत है, हर चीज़ के लिए कृष्ण की ज़रूरत है।
जिस प्रकार द्रौपदी की उन्होंने लाज बचाई थी, उसी प्रकार आज समाज में इनकी बहुत आवश्यकता है। जिस प्रकार आज अपन दिल्ली केस के बारे में सुने और आए दिन घटनाओं के बारे में सुनते हैं, जिस प्रकार ये रोज़ की घटनाएं अपने सामने आ रही है बलात्कार और दुष्कर्म के बारे में।
ईश्वर की सृष्टि में ना ज्ञान की मर्यादा है ना ज्ञानियों की। विषय ब्रह्म ज्ञान का हो या जीवन के ज्ञान का या गुरुकुल में प्राप्त होने वाले ज्ञान का, उसकी प्राप्ति के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रति हमारा समर्पण।
जो अहंकारी होते हैं वो अपने अहम से बंधे रहते हैं, इसलिए अपने आप को समर्पित नहीं करते। समर्पण का अर्थ है अपने आप को, अपने संपूर्ण अहम को प्रभु के चरणों में विलीन कर देना।
बिग फाइट में आज हमने आपसे पूछा था कि क्या बढ़ते भ्रष्टाचार और बिगड़े हालात को देखते हुए कृष्ण की देश को ज़रूरत है? तो बानवे फ़ीसदी दर्शकों ने कहा कि जी हाँ, आज के प्रसंग में कृष्ण ज़रूरी है। आठ फ़ीसदी इस बात से इत्तेफाक नहीं रखते। चलिए अब मैं रोहित सबसे पहले अब आप ही का रुख करना चाहूँगा, आपसे मैं जानना चाहूँगा, धर्म अधर्म हर बात हुई, लेकिन कृष्ण का एक व्यक्तित्व जो आज ये दुनिया देखना चाहती है उसको लेकर कुछ है आपके ऊपर?
कृष्ण के व्यक्तित्व के ऊपर इसका जवाब भी मैं आपको चंद पंक्तियों में दूंगा कि पावक की लपटों में पड़कर, पावक की लपटों में पड़कर सोना कुंदन बन जाता है, भाव मधुर हो नन्ना धागा रक्षाबंधन बन जाता है, और संघर्षों की भट्टी में तप जाना कोई खेल नहीं, त्याग तपस्या से कोई माथे का चंदन बन जाता है।
जी।
और आज कृष्ण ने सार्थक कर दिया।
चलिए बहुत बिल्कुल। प्रकृति की बात की जाती है, प्रकृति को लेकर जो भौतिक संसाधन है उनको लेकर आप एक मिसाल पेश की। प्रताप जी, आपसे मैं ये जानना चाहूँगा कि कृष्ण को इस रूप में किस तरह से देखा जाए, भौतिक संसाधनों का उपयोग करें लेकिन उनको बचाते हुए, उनका संरक्षण का दायित्व, जिस तरह से उन्होंने पशुपालन को बढ़ाया, जिस तरह से उन्होंने प्रकृति को बढ़ाया, यमुना की रक्षा की।
अश्विनी, उससे पहले मेरा एक प्रश्न, कलानाथ जी हैं, बड़ा एक प्रश्न है आपसे। जो सतयुग में नरसिम्हा अवतार आया और त्रेता में राम आए, द्वापर में कृष्ण, अब कलयुग में कौन आएगा तारणहार, कौन अत्याचार से दूर करेगा?
जी हाँ, बहुत सुंदर।
क्या कृष्ण वापस आएंगे, क्या विष्णु का दोबारा अवतार होगा, या जनता को खुद खड़ा होना होगा?
प्रताप जी ने बहुत, प्रताप जी के हमेशा आपके प्रत्येक बिंदु बहुत महत्वपूर्ण है। ये बिंदु तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारे यहाँ मैं हमेशा कहता भी रहा हूँ, अपनी चर्चाओं में भी कई बार कहा है, कृष्ण ने एक संदेश हमेशा दिया है और वो अपने अपने यहाँ ही है, इस देश की संस्कृति में ये है कि प्रत्येक युग में मैं पैदा होऊंगा। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे।
तदात्मान।
तो उनका ये कहना है कि इस जब बहुत ज़्यादा इंतहा हो जाएगी तब उसके बाद मैं अवश्य जन्म लूँगा। तब उसके बाद हम पूछ सकते हैं कि वो झूठ तो नहीं बोले हैं, क्यों जन्म, तब उसमें हम हम कह सकते हैं कि जब बहुत इस प्रकार का अन्याय अगर होगा तो एक बार कोई ना कोई पैदा होता है, तो क्या पता किस रूप में पैदा हो जाए। वैसे अवतारों में तो
इसलिए शास्त्रों में बड़ा एक, एक, एक और तो गीता में कहा गया संगे शक्ति कलयुगे, दूसरी ओर आती है बात कि कली का अवतार होगा, तो कली का अवतार के लिए वेट करें या संगे शक्ति कलयुगे बनके और पूरे समाज को खड़ा कर दे, दोनों के बीच में बड़ा एक, एक असमंजस्य है, क्या करना चाहिए?
सही बात, सही बात, सही, ये बहुत सही बात है आपका कहना, क्योंकि धर्म में जो युग का जो हिसाब है उसके हिसाब से तो कल की अवतार लाखों वर्ष बाद होगा।
जी।
कहते हैं कि कल की अवतार, जयपुर जिस धरती में बैठे हुए हम बात कर रहे हैं वहाँ कल्कि का मंदिर है और उसकी
कल की मंदिर है, बिल्कुल।
यही राजस्थान सरकार के अधीन है, बहुत बड़ा मंदिर है जयपुर
प्रतीक्षा के लिए उसका राजस्थान में जयपुर में
श्री
में
कल्कि मंदिर,
अटोडी में।
कल के अवतार।
तो सवाई जयसिंह ने इसकी कल्पना करके कि आगे भावी अवतार होगा।
जी
ये हमारे धर्म में ही है कि अब तक
उसकी स्थापना के लिए जगह का चयन किया गया।
जी जी
जगह का चयन किया और जो आगे होगा अवतार उसको हमने प्री सपोज कर लिया।
पूर्व से ही स्थापित है कल की अवतार
तो वो, लेकिन
तो सवाल ही ये है,
का।
आपका कहना सही है,
बिल्कुल बिल्कुल निश्चित तौर पर कहा
जी
सवाल ही ये है कि कल्कि का, कल्कि, कल्कि का इंतजार,
जाता है काठमांडू में भी इस तरह का कल्कि की एक मूर्ति है।
इंतजार क्यों करें, सही कहना है आपका।
तो आपका कहना सही है, लेकिन संघ शक्ति कलयुग की जो उक्ति है उसको आज के समाज को ये आवश्यक है कि हम जब तक भगवान भगवान का
हम सब भी
यानी सामाजिक कृष्ण बन जाए।
चलिए प्रताप जी,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल सही,
हमारे साथ इस वक्त एक कॉलर जुड़े हैं, कुचामन से हैं देव सिंह जी, जो कुछ कहना चाहते हैं कृष्ण को लेकर, चंद पंक्तियां हैं जो बांटना चाहते हैं। बताएं देव सिंह जी।
हाँ सर, मैं भीम सिंह बोल रहा हूँ कुचामन सिटी से।
जी भीम सिंह जी बताएं।
आ, आ, जन्माष्टमी को आप सभी को शुभकामना सर।
आपको भी।
और और मैं चार पंक्तियां बोलना चाहता हूँ सर, जो मुझे इजाजत दी है आपने, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं ये कहना चाहता हूँ, हर शाम किसी के लिए सुहानी नहीं होती, हर शाम किसी के लिए सुहानी नहीं होती, हर चाहत के पीछे कोई कहानी नहीं होती। हर शाम किसी के लिए सुहानी नहीं होती, हर चाहत के पीछे कोई कहानी नहीं होती। कुछ तो असर होता है मोहब्बत का, कुछ तो असर होता है मोहब्बत का, वरना यूं ही, वरना यूं ही सांवले, वरना यूं ही सांवले शाम की राधा दीवानी नहीं होती।
बिल्कुल, बहुत खूब आपने कहा। एक व्यक्तित्व जिसके लिए हर कोई चाहता था। बिल्कुल आखिरी दौर में हम लोग हैं। अब मैं लक्ष्मी नारायण जी आपसे जानना चाहूँगा, उस व्यक्तित्व को किस तरह से आज पूजा जा सकता है, किस तरह से किसी में देखा जा सकता है कृष्ण को?
भगवान कृष्ण को जो है आज हम कल्कि अवतार के रूप में देखना नितांत आवश्यक है, क्योंकि आज का समाज जो है अनेक प्रकार की इस प्रकार की परिस्थितियों से गुजर रहा है जिसमें कि कल्कि भगवान के अवतार की आवश्यकता है।
जी।
और आज समाज में जितने जो अत्याचार हो रहे हैं उनके निवारण के लिए प्रत्येक व्यक्ति को अपने आप में भगवान कृष्ण के स्वरूप को देखते हुए, और शस्त्र की आवश्यकता आज नहीं है, शास्त्र की आवश्यकता है। शास्त्र की मर्यादाओं को ध्यान में रखते हुए शस्त्र रूपी कार्य से समाज को जो है लाभान्वित करना चाहिए।
शास्त्री जी, आप इस बात से सहमत हैं कि शास्त्र की जरूरत है, शस्त्र की नहीं?
इन दोनों की ज़रूरत है, दोनों की। कृष्ण का सबसे बड़ी बात ये, कृष्ण का जो बहुआयामी व्यक्तित्व है उसकी विशेषता यही है कि जो पहले नटनागर गोपियों के साथ गोपी रमण नंदलाल यशोदा नंदन हैं, वही बाद में युद्ध के संरक्षक बन जाते हैं, गीता के उपदेशक बन जाते हैं, युद्धस्व विगत ज्वर कहते हैं। ये जो बहुआयामी है, मानव जीवन भी बहुआयामी है। आपको युवावस्था में आप आनंद भी करें, ये भी आवश्यक है, लेकिन न्याय भी करें, ये आवश्यक है। तो सबसे बड़ा संदेश कृष्ण का यही है कि मानव जीवन बहुआयामी है, इसलिए जिनको, जैसे आपने कहा, जिनको शस्त्र की आवश्यकता है वो शस्त्र धारण करें, जिनको शास्त्र की आवश्यकता है वो शास्त्र धारण करें।
जी बिल्कुल।
लीला पुरुषोत्तम भी बने, मर्यादा पुरुषोत्तम भी बने।
प्रताप जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
शास्त्री जी की बात को मैं आगे बढ़ाना चाहता हूँ कि राष्ट्र और समाज जवानी से चलता है। जिस देश की जवानी, तरुणाई अत्याचार को नहीं सहती, उस देश में कभी भी अत्याचार नहीं होते।
बिल्कुल
तलवारों की धारों पर इतिहास रचाया जाता है, जिस ओर जवानी चलती है उस ओर जमाना चलता है। आज जवानी के लिए कृष्ण का मुझे लगता है यही संदेश है कि जवानी अपनी जवानी दिखाए और अत्याचार को दूर करे, तभी वो कृष्ण का संदेश, गीता का संदेश शायद लगता है
बिल्कुल, बहुत
चलिए
मुझे पूरा होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
रोहित, आप कुछ पंक्तियां कहना चाहेंगे?
हाँ, जो <clears throat> अभी वर्तमान दौर में कृष्ण जो कृष्ण हैं तो वो क्या चाहते हैं हमसे, तो कृष्ण का संदेश मैंने मुक्तक में कोशिश की है डालने की।
जी।
कान्हा की सीख यही है साथी, जीवन में पल पल हंसना है। इस दुनिया के दिल में साथी, अंदर तक हमको बसना है। प्रेम समर्पण और धीरज है जीवन के अनमोल रतन। हंसते गाते और मुस्काते हमको आगे बढ़ना है।
चलिए, खूब, बहुत खूब कहा आपने। इस खास चर्चा में आज इतना ही। सभी खास मेहमानों का हम यहाँ शुक्रिया अदा करेंगे। इसी दुआ के साथ आपसे विदा लेंगे कि आने वाला कल आपके लिए आज से बेहतर साबित हो।